नमस्कार, next9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं किरण यादव। इस साल के अंत में गुजरात और हिमाचल प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं, लेकिन सबकी नजरें बनी हुई है गुजरात पर, क्योंकि देखिए कहा जाता है कि जिसने गुजरात जीत लिया उसके लिए केंद्र का रास्ता आसान हो गया। तो इसके लिए आम आदमी पार्टी के साथ साथ अब हम आपको बता दें भारतीय जनता पार्टी भी लगातार एक्टिव नजर आ रही है। लेकिन इस बीच जो बड़ी जानकारी है वो यही है कि जो कांग्रेस की तरफ से कोई भी नेता रैली करने नहीं आ रहे और कांग्रेस इस बीच एक्टिव नजर नहीं आ रही है। हम आपको लगातार बता रहे हैं कि कैसे आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया और साथ ही राघव चड्ढा लगातार रैलियां कर रहे हैं गुजरात में। तो वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से लगातार अपनी नजरें बनाए हुए हैं गुजरात पर, क्योंकि देखिए गुजरात भारतीय जनता पार्टी का गढ़ है, गुजरात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह का गढ़ है और ऐसे में किसी भी कीमत पर भारतीय जनता पार्टी नहीं चाहेगी कि गुजरात उनके हाथों से जाए। लेकिन जो बड़ी जानकारी है वो यही है कि अब जो कांग्रेस ने देखिए जो kanhaiya kumar को बड़ी हम आपको बता दें कि जो बड़ा बड़ा पद दिया था, बड़ी कमान दी थी, तो ऐसे में क्या सोनिया गांधी की तरफ से क्या वो बड़ा पद उनसे छीन लिया जाएगा? क्योंकि hardik patel ने बीते कुछ दिन पहले ही कांग्रेस का हाथ छोड़ दिया था, कांग्रेस का साथ छोड़ दिया था और उसके बाद से वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। उनकी तरफ से साफ यही कहा गया कि उनकी यहाँ पर बातें नहीं सुनी जा रही, यहाँ पर मतलब कि कांग्रेस में उनकी बातें नहीं सुनी जा रही है, उन्हें तवज्जो नहीं मिल रहा है। तो ऐसे में तमाम आरोप hardik patel की तरफ से लगाए गए। अब देखना ये होगा कि क्या सोनिया गांधी एक बार फिर से hardik patel से बातचीत करके उन्हें एक बार फिर से कांग्रेस में शामिल करा सकती है, क्योंकि देखिए kanhaiya kumar को जिस तरीके से जो कमान मिली थी वो शायद उस पर खड़े नहीं उतर पा रहे हैं, क्योंकि देखिए जो kanhaiya kumar है वो एक बार भी गुजरात नहीं आए हैं, आए हैं एक दो बार, लेकिन ऐसे में उनका वहां पर प्रभाव देखने को नहीं मिला। लेकिन hardik patel की यहाँ पर कमान अच्छी है, वो जनता के बीच में काफी लोकप्रिय भी है, जनता उन्हें कांग्रेस के नाम से ही जानती है। तो ऐसे में क्योंकि देखिए राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा में शामिल है और सोनिया गांधी जो राजस्थान का मुद्दा है उसे सुलझाने में अटकी हुई है, तो क्या ऐसे में सोनिया गांधी hardik patel से मुलाकात कर सकती है, hardik patel को एक बार फिर से कांग्रेस में शामिल होने की अपील कर सकती है, मांग कर सकती है? खैर ये तो आने वाले समय में देखना दिलचस्प होगा। लेकिन आपको क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताइए कि आने वाले समय में आखिरकार भारतीय जनता पार्टी को सबसे बड़ी टक्कर कौन सी पार्टी दे सकती है, आम आदमी पार्टी या फिर कांग्रेस पार्टी। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में बस इतना ही, लेकिन देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए हमारे चैनल next9news। धन्यवाद।